Hello hi friends, welcome to my channel. मैं हूं Dr.poonam और मैं आज आपको बताने वाली हूं होम्योपैथिक में क्या करियर है, आगे क्या करियर है होम्योपैथिक में, यानी क्या स्कोप है होम्योपैथिक में, इसके बारे में मैं आज आपको बताने वाली हूँ। वैसे तो होम्योपैथिक में बहुत सारे स्कोप हैं, बट मैं आपको तीन स्कोप के बारे में बताने वाली हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मोस्टली BHMS कंप्लीट होने के बाद हमारे माइंड में चलता रहता है कि हम आगे क्या करने वाले हैं, क्या करेंगे। अगर आपको ये सब पता नहीं है तो आप इस वीडियो को देखिए, आपको ज़रूर पता चलेगा कि हाँ आपको आगे क्या करना है। तो ये वीडियो मेरा होम्योपैथिक स्टूडेंट के लिए है, डॉक्टर्स के लिए है, जो होम्योपैथी डॉक्टर्स हैं उनके लिए भी है। ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वीडियो है। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि होम्योपैथी पूरे वर्ल्ड में बेस्ट पैथी है। तो आप इस जो मैं तीन तीन स्कोप आपको बता रही हूँ, इसको यूज कीजिए और अपने आगे के करियर को बढ़ाइए और देखिए कि आप आगे और क्या कर सकते हैं। जो लोग आगे और पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैंने इसमें बताया है कि आप और आगे क्या कर सकते हैं। तो आज मैं आपको वो तीन मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्कोप के बारे में बताने वाली हूँ जो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है आप लोगों के लिए। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए शुरू करते हैं। पहला स्कोप है कि आप पीजी एंट्रेंस एग्ज़ाम दीजिए, यानी एमडी की तैयारी के लिए पीजी एंट्रेंस एग्ज़ाम दीजिए पोस्ट ग्रेजुएट के लिए। अगर आपको ये कैसे स्टडी करना है, इसके लिए क्या पढ़ना है, अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हैं। मेरे चैनल में मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाया है, इसके लिए कौन सी टेक्स्ट बुक रेफ़र करना है, कैसे पढ़ना है, इसके बारे में मैंने पूरे डिटेल में बताया है। तो आप मेरे चैनल में जाके मेरे वीडियो को देख सकते हैं। तो आप एमडी कंप्लीट करने के बाद, एमडी करते टाइम ही आप अपना क्लिनिक भी संभाल सकते हैं और एमडी भी कर सकते हैं। एमडी कंप्लीट होने के बाद आप गवर्नमेंट टीचर बन सकते हैं, जिसमें आपको अच्छी सैलरी मिलेगी और अपना खुद का होम्योपैथी क्लिनिक भी संभाल सकते हैं। ये हो गया फर्स्ट तरीका। इसके बाद आप एमडी करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको और ज़्यादा पढ़ना है तो आप पीएचडी कर लीजिए, और भी ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट होएगा और भी आप अच्छे ग्रेड पे आ जाओगे।
ये हो गया मेरा पहला स्कोप। दूसरा स्कोप ये है कि आप एमओ यानी मेडिकल ऑफिसर का एग्ज़ाम दें। मेडिकल ऑफिसर के लिए भी एग्ज़ाम होता है, जिससे आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एज ए एमओ के रूप में लिया जाएगा और जिससे आपको अच्छी सैलरी मिल सकती है। ये था मेरा सेकेंड स्कोप जो आप अच्छी तरीके से कर सकते हैं और अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट थर्ड, तीसरा स्कोप है कि आप अगर आपको इसमें से कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप तीसरा स्कोप भी है जो बहुत ही अच्छा है, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग इन ग्लोब्यूल इंडस्ट्री में आप काम कर सकते हैं एज ए होम्योपैथ। अगर आप होम्योपैथ हैं, अगर आपको जॉब करना है, काम करना है, तो आप जहाँ पे ग्लोब्यूल्स का मैन्युफैक्चरिंग होता है वहाँ पे आप जॉब कर सकते हैं। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स करते भी हैं। तो आप इस तरीके से तीन स्कोप जो मैंने बताया है इसमें आप अपने करियर को यानी अपने Homoeopathy को आगे बढ़ा सकते हैं और इसके लिए आपको बहुत अच्छी सैलरी भी मिलेगी। जिसको ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। अगर कोई कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं आप। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.